नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India, मैं हूं कीर्ति सिंह। रूस और यूक्रेन के युद्ध को आज 10 दिन पूरे हो चुके हैं। इन 10 दिनों में दोनों ही देशों में काफी तबाही मच चुकी है। लगातार 10 दिनों से चलता आ रहा यह युद्ध दिन प्रतिदिन एक विकराल रूप लेता हुआ नजर आ रहा है। जैसा कि देखा जा रहा है कि रूसी सेना लगातार यूक्रेन की ओर कूच करती हुई नजर आ रही है और ऐसे ही में अब रूसी सेना यूक्रेन की राजधानी कीव तक पहुंच चुकी है। लगातार दोनों देशों के बीच चल रहे इस युद्ध का खूनी नजारा पूरा विश्व देख रहा है। ऐसे में आप देख सकते हैं कि कीव तक जिस तरह से रूसी सेना पहुंच चुकी है और रूस के द्वारा लगातार गोलीबारी की जा रही है और बड़े-बड़े मिसाइल यूक्रेन पर दागे जा रहे हैं। हालांकि अगर यूक्रेन की बात करें तो यूक्रेन की आ, सेना भी पीछे नहीं है, लगातार जवाबी जंग दोनों ही देशों के बीच में जारी है। वहीं यूरोपियन मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार ये खबर आ रही है कि कल आ, रूस के द्वारा यूक्रेन पर लगातार गोलीबारी की गई और ऐसे ही में कीव में जिस तरह से बड़े-बड़े मिसाइल दागे गए, ऐसे में कीव के 206 बटालियन के द्वारा कीव के 400 महिला समेत बच्चों को सही समय पर रेस्क्यू कर सही स्थान पर पहुंचा दिया गया है। देखिए ये पूरी वीडियो।
Тримаю. Іди до мене. Як тебе звати? А?
Маленька, все добре, не переживай, все хорошо. Зараз мама прийде.
Іди до дядька. Дивися.
तो देखा आपने यह वीडियो कि, किस तरह से लगातार यूक्रेन की सेना अपने नागरिकों को बचाते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि रूस के द्वारा लगातार जो गोलीबारी की जा रही है, ऐसे में यूक्रेनी सेना का भी काफी तारीफ करना होगा कि जिस तरह से वो अपने नागरिकों को बचा रहे हैं और अपने देश के लिए लड़ रहे हैं, ये काबिले तारीफ है। आगे देखना होगा कि इस युद्ध पर कब तक पूर्ण विराम लगता है और कब तक ये युद्ध थमता है। तब तक के लिए बने रहे Asia News India के साथ।